हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। तो आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो गुड मॉर्निंग, राधे राधे, राम राम। आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। तो आज है तीन फरवरी तीन फरवरी 2023 से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बन सकते हैं हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आज का जो हमारा मोटिवेशन कोट रहेगा, थोड़ा थोड़ा करके, थोड़ा थोड़ा करके, दिन दिन करके जो आपके लिए बना है वो आपको ढूंढ ही लेगा। यानी थोड़ा थोड़ा करके, दिन दिन करके जो आपके लिए बना है वो आपको ढूंढ ही लेगा। तो आज के हमारे जितने भी, आज के जितने भी क्वेश्चन होंगे बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाले हैं परीक्षा की दृष्टि से। तो आज है तीन फरवरी, तीन फरवरी दो हज़ार तेईस से जितने भी करंट अफेयर के क्वेश्चन बनेंगे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने the vision for all school eye health कार्यक्रम शुरू किया है? यानी the vision for all school eye health कार्यक्रम शुरू किया है, तो ये किया है गोवा में, यानी गोवा में किया गया है गोवा राज्य सरकार ने। मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना, मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रा योजना गोवा सरकार ने लॉन्च की है। तिरपनवां भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव, तो ये गोवा में मनाया गया है। तिरपनवां अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव गोवा में मनाया गया है। नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन, यानी नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का उद्घाटन ये भी गोवा में हुआ है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में भारत का अगला औषधीय महानियंत्रक किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है राजीव कुमार रघुवंशी को। यानी भारत का जो अगला औषधीय महानियंत्रक बनाया गया है तो वो बनाया गया है राजीव कुमार रघुवंशी को बनाया गया है। अभी हाल ही में असम के नए डीजीपी नियुक्त किए गए हैं तो वो हैं ज्ञानी प्रताप, यानी ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह। जो असम के नए डीजीपी बनाए गए हैं तो वो हैं ज्ञानेंद्र प्रताप सिंह। सियाचिन में तैनात होने वाली पहली महिला अधिकारी, यानी सियाचिन में तैनात होने वाली पहली पहली महिला अधिकारी है शिवा चौहान। टाटा ट्रस्ट के सीईओ कौन बने हैं? यानी टाटा ट्रस्ट के सीईओ भी हाल ही में अपॉइंट हुए हैं तो वो हैं सिद्धार्थ शर्मा। तो वो बने सिद्धार्थ शर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में किसने Shane Warne men's test player of the year पुरस्कार जीता है? यानी हाल ही में किसने Shane Warne men's test player of the year पुरस्कार जीता है? तो वो जीता है उस्मान ख्वाजा ने, यानी उस्मान ख्वाजा ने जीता है। अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब ये जीता है कर्नल स्वरूप सिंह ने, यानी अरना, यानी अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब, अल्ट्रामैन इंडिया का खिताब जीता है कर्नल स्वरूप सिंह ने। भारत की पहली महिला पुलिस कमिश्नर, यानी भारत की जो भारत की पहली महिला पुलिस कमिश्नर नहीं, उत्तर प्रदेश की पहली महिला को, यानी यह है भारत की, ये नहीं उत्तर प्रदेश की, यानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर ये लक्ष्मी सिंह को अपॉइंट किया गया है, यानी उत्तर प्रदेश की पहली महिला पुलिस कमिश्नर तो यह है लक्ष्मी सिंह। नेक्स्ट है हमारा, हाल ही में गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? यानी गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो वो है माघवेंद्र सिंह, यानी माघवेंद्र सिंह गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर के पहले सीईओ नियुक्त हुए हैं। गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि संग्रहालय बनाया जा रहा है, यानी गुजरात में विश्व का सबसे बड़ा पांडुलिपि संग्रहालय बनाया जा रहा है। भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन स्थापित किया जाएगा, यानी भारत का जो सबसे बड़ा टरबाइन स्थापित किया जा रहा है तो वो किया जा रहा है गुजरात के मुंद्रा में, यानी गुजरात के मुंद्रा में, और वो अडानी ग्रुप द्वारा किया जा रहा है। यानी भारत का सबसे बड़ा पवन टरबाइन तो वो गुजरात के मुंद्रा में स्थापित किया जा रहा है अडानी ग्रुप द्वारा। पशुओं के लिए भारत के पहले आईवीएफ मोबाइल यूनिट की शुरुआत गुजरात में की गई है, यानी पशुओं के लिए भारत के पहले आईवीएफ मोबाइल यूनिट की शुरुआत ये भी गुजरात में की गई है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में पूमा इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? यानी पूमा इंडिया ने भी हाल ही में हरमनप्रीत कौर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। यानी पूमा इंडिया ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो वो बनाया है हरमनप्रीत कौर को बनाया है। रियल इलेवन का ब्रांड एम्बेसडर ये कुलदीप यादव को बनाया है, यानी रियल इलेवन, रियल इलेवन का ब्रांड एम्बेसडर जो है वो कुलदीप यादव को बनाया है। नवी टेक्नोलॉजीज़, यानी नवी टेक्नोलॉजीज़ का जो ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किए गए हैं तो वो है महेंद्र सिंह धोनी। स्केचर्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया है कृति सेनन को, यानी स्केचर्स इंडिया के ब्रांड एम्बेसडर कृति सेनन को बनाया है। पिंटोला, यानी पिंटोला ने अपना ब्रांड एम्बेसडर सूर्य कुमार यादव को बनाया है, यानी पिंटोला ने जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया है वो सूर्य कुमार यादव को बनाया है। बोरो प्लस क्रीम का ब्रांड एम्बेसडर कौन बना है? तो वो अक्षय कुमार बने हैं। बोरो प्लस क्रीम के जो ब्रांड एम्बेसडर बने हैं वो अक्षय कुमार बने हैं। तो नेक्स्ट हमारा बजट 2023-24 में सप्तऋषि अवधारणा के तहत कौन सी प्राथमिकता निर्धारित की गई है? यानी सप्तऋषि का मतलब इसमें बजट 2023-24 में सात अवधारणाएं निर्धारित की गई हैं। तो वह है समावेशी विकास, नंबर दो है अंतिम छोर तक पहुंचना, नंबर तीन है अवसर रचना एवं निवेश, नंबर चार है युवा शक्ति, नंबर चार है युवा शक्ति, नंबर पाँच है हरित विकास, नंबर छः है क्षमता सुधारना, नंबर सात है वित्तीय क्षेत्र यानी फिनेंशियल एरिया। यानी सात कौन कौन से हैं? समावेशी विकास, अंतिम छोर तक पहुंचना, अवसर रचना एवं निवेश, युवा शक्ति, हरित विकास, क्षमता सुधारना और वित्तीय क्षेत्र। तो ये हमारे बजट 2023-24 में सप्तऋषि अवधारणा के तहत यानी सात सात निर्धारित यानी सात अवधारणा निर्धारित की गई हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, बजट 2023-24 के तहत व्यक्तिगत आयकर व्यवस्था में कितनी आय को करमुक्त करने की घोषणा की गई है? तो यानी जो पहले ढाई लाख थी अब वो तीन लाख कर दी गई है। यानी व्यक्तिगत आयकर में जो करमुक्त की व्यवस्था है, वो करमुक्त की घोषणा है, वो तीन लाख कर दी गई है, ढाई लाख से बढ़ाकर तीन लाख कर दी गई है। यानी जीरो से जो तीन लाख तक होगी उसमें कोई टैक्स नहीं होगा। यानी जीरो से तीन लाख तक जिसकी आय होगी उस पर कोई टैक्स नहीं होगा। तीन से छः लाख तक पाँच परसेंट का टैक्स होगा। यानी तीन से छः लाख तक जो टैक्स होगा पाँच परसेंट टैक्स होगा। छः से नौ लाख तक दस परसेंट का टैक्स होगा। नौ से बारह लाख तक बारह पंद्रह परसेंट का लॉस हो, यानी पंद्रह परसेंट का टैक्स लगेगा। यानी नौ से बारह लाख तक पंद्रह परसेंट का टैक्स होगा। बारह से पंद्रह लाख तक बीस परसेंट का टैक्स होगा और पंद्रह लाख से प्लस तक जो पंद्रह लाख से प्लस जिसकी इनकम जाएगी उस पर तीस परसेंट का टैक्स लगेगा। यानी पंद्रह लाख से प्लस में जाएगी तो तीस परसेंट का टैक्स लगेगा। पहली बार बजट किसने पेश किया था? यानी स्वतंत्र भारत का नहीं, यानी सबसे पहली बार जो बजट पेश किया था वो जेम्स विल्सन ने पेश किया था 1860 ईस्वी में। मोरारजी देसाई ने सर्वाधिक बार यानी दस बार बजट पेश किया है और इस बार जो हमारा बजट पेश किया है वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी ने किया है और इनका ये पांचवा बजट है। यानी इन्होंने जो भी हाल ही में बजट पेश किया है तो इनका पांचवा बजट है। निर्मला सीतारमन ने जो बजट पेश किया है तो ये इनका पांचवा बजट है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, हाल ही में भारतीय सेना ने संयुक्त सैन्य अभ्यास त्रिशक्ति प्रहार का आयोजन कहाँ किया है? तो ये क्या है? पश्चिम बंगाल में। पश्चिम बंगाल में इकतीस से यानी इक्कीस से इकतीस जनवरी तक इसका आयोजन मतलब पश्चिम बंगाल में होगा। और पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन है? पश्चिम बंगाल के राज्यपाल हैं सी वी आनंद. एमफेक्स अभ्यास ये काकीनाडा आंध्र प्रदेश में हुई है, यानी एमफेक्स जो अभ्यास हुई है वो काकीनाडा आंध्र प्रदेश में हुई है। साइक्लोन अभ्यास ये भारत और फ्रांस के बीच हुआ है और ये भारत में राजस्थान में हुआ है, यानी साइक्लोन जो अभ्यास हुआ है भारत और फ्रांस के बीच हुआ है और भारत में राजस्थान में हुआ है। ट्रोपेक्स हिंद महासागर, ट्रोपेक्स जो है वो हिंद महासागर में, हिंद महासागर में हुआ है। नौसेना का बड़ा अभ्यास है, यानी जो ट्रोपेक्स है हिंद महासागर में हुआ है और नौसेना का बड़ा अभ्यास है। नेक्स्ट हमारा भारतीय तटरक्षक बल, हाल ही में भारतीय तटरक्षक बल द्वारा कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? तो यानी भारतीय तटरक्षक बल द्वारा सैंतालीसवां स्थापना दिवस मनाया है। यानी इंडियन कोस्ट गार्ड जो इसकी स्थापना हुई थी 1978 के एक्ट से हुई थी, इसकी स्थापना 1978 के एक्ट से हुई थी। और इसका स्थापना दिवस कब मनाते हैं? तो इसका यानी भारतीय तटरक्षक बल का स्थापना दिवस मनाते हैं एक फरवरी को, यानी इंडियन कोस्ट गार्ड डे एक फरवरी को मनाते हैं। और इसके हेड कौन है? वीरेंद्र कुमार पठानिया, यानी इसके जो अभी हेड हैं इंडियन कोस्ट गार्ड के वे हैं वीरेंद्र कुमार पठानिया। और इसका हेड क्वार्टर कहाँ है? यानी इंडियन कोस्ट गार्ड का हेड क्वार्टर है नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाल ही में जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान, यानी जी ट्वेंटी की अध्यक्षता के दौरान पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत यात्रा वर्ष 2023 अभियान को किसके द्वारा प्रारंभ किया गया है? तो ये जी किशन जी किशन रेड्डी द्वारा किया गया है, यानी जो पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए जो अभियान शुरू किया है वो जी किशन रेड्डी द्वारा किया गया है। और जी किशन रेड्डी अभी हमारे पर्यावरण मंत्रालय के मंत्री हैं, यानी पर्यावरण मंत्री हैं। जी ट्वेंटी दो हज़ार तेईस इसका आयोजन इंडिया में किया जा रहा है, यानी एक साल के लिए इंडिया में इसका आयोजन रहेगा। इसकी थीम है वासुदेव कुटुंबकम, यानी वसुधैव कुटुंबकम है इसकी थीम, यानी जी ट्वेंटी की जो दो हज़ार तेईस की थीम है वसुधैव कुटुंबकम। One earth one family one future, one earth one family one future. और इसकी राजस्थान में जो अभी राजस्थान में इसका जो आयोजन हुआ है तो जोधपुर और उदयपुर में हुआ है। इसकी जो बैठक हुई है ना, यानी जी ट्वेंटी की जो बैठक हुई राजस्थान में वो जोधपुर और उदयपुर में हुई है। जी ट्वेंटी दो हज़ार बाईस की जो बैठक हुई थी वो हुई थी बाली इंडोनेशिया में। जी सेवन दो हज़ार बाईस की बैठक वो जर्मनी में हुई थी। ब्रिक्स दो हज़ार बाईस, ब्रिक्स दो हज़ार बाईस का जो सम्मेलन हुआ था वो चाइना में हुआ था। एस सी ओ दो हज़ार तेईस ये इंडिया में हुई थी, यानी एस सी ओ दो हज़ार तेईस की जो बैठक है वो इंडिया में होगी। क्वाड दो हज़ार बाईस का जो सम्मेलन होगा वो टोक यानी क्वाड दो हज़ार बाईस का जो हुआ था वो टोक्यो जापान में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इकतीस जनवरी को राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन ऑयल पाम के तहत पतंजलि फूड्स लिमिटेड ने किस राज्य के साथ समझौता किया है? यानी इकतीस जनवरी 2023 को राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन ऑयल पाम के तहत पतंजलि फूड्स लिमिटेड ने नागालैंड राज्य के साथ समझौता किया है, यानी पतंजलि फूड ने नागालैंड राज्य के साथ समझौता किया है। नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। नागालैंड के मुख्यमंत्री हैं नेफ्यू रियो। नागालैंड के राज्यपाल हैं जगदीश मुखी, यानी नागा, नागालैंड के जो राज्यपाल हैं जगदीश मुखी। और नागालैंड की स्थापना दिवस होती है एक दिसंबर को नागालैंड की स्थापना दिवस मनाई जाती है। और एक दिवस को ही स्थापना दिवस के उपलक्ष्य में हॉर्नबिल फेस्टिवल मनाया जाता है, यानी जो नागालैंड का सबसे फेमस फेस्टिवल है वो है हॉर्नबिल फेस्टिवल, जो एक दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, एक फरवरी दो हज़ार तेईस को, एक फरवरी दो हज़ार तेईस को कल्पना चावला की पुण्यतिथि मनाई गई है, यानी एक फरवरी दो हज़ार तेईस को कल्पना चावला, कल्पना चावला की जो पुण्यतिथि मनाई गई है, इनका जन्म कहाँ हुआ था? यानी कल्पना चावला का जो जन्म हुआ था वो करनाल हरियाणा में हुआ था, यानी इसका ऑप्शन हो गया हरियाणा। इसका जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया हरियाणा। एक फरवरी को इनकी पुण्यतिथि मनाई जाती है। और ये भारत की पहली महिला, यानी पहली भारतीय महिला जो अंतरिक्ष में जाने वाली थी, यानी कल्पना चावला जो हैं पहली भारतीय महिला हैं जो अंतरिक्ष में जाने वाली थी। तो ये थे हमारे आज के लेक्चर के क्वेश्चन। आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो। आई होप आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा होगा। लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक कर लें, जिससे कि आने वाली हर एक जानकारी आपको समय अनुसार मिल सके। थैंक यू गाइस, जय हिंद, जय भारत।